दोस्तों, अगर आपके पास भी Fastrack का smart watch है और आप भी उस पर song play कर कर सुनना चाहते हैं तो किस तरह सुनेंगे। Fastrack smart watch पर यहाँ पर हमें एक बड़ा सा स्पीकर देखने को मिलता है जिस पे साउंड क्वालिटी काफ़ी क्लियर आता है। इस स्पीकर से आप कॉल पे बात भी कर सकते हैं और साथ ही साथ इस पे आप कोई सा भी music को play कर कर सुन भी सकते हैं। तो किस तरह हम Fastrack का smart watch पर कोई सा भी song को play करेंगे, हम मेन्यू पर आते हैं तो यहाँ पर हमें एक music का ऑप्शन भी देखने को मिलता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें एक music का सेक्शन मिल चुका है। इस पर हम क्लिक करके कोई सा भी song को सुन पाएंगे। तो Fastrack smart watch पर song को सुनने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आप अपने फ़ोन को smart watch से कनेक्ट कर लें, अपने smart watch को फ़ोन से कनेक्ट कर लें। फ़ोन से कनेक्ट करने के लिए आपको फ़ोन में एक एप्लीकेशन आती है, Fastrack रिफ्लेक्स वर्ल्ड नाम का आपको एप्लीकेशन प्ले स्टोर पर आसानी के साथ मिल जाएगा। सिंपली आप प्ले स्टोर पर जाकर एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें। डाउनलोड करने के बाद आप सिंपली एप्लीकेशन को कनेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको कनेक्ट पर क्लिक करना है। यहाँ पे जैसा कि मैं अपनी smart watch को कनेक्ट कर ले रहा हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा जो कनेक्टिंग है वो यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो मेरा smart watch है मेरे फ़ोन के साथ आसानी के साथ कनेक्ट हो चुका है। यहाँ पर मैं जैसी कनेक्ट करूँगा तो आप देख सकते हैं यहाँ पे डिस्कनेक्ट का एक ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पे मेरा smart watch मेरे फ़ोन के साथ कनेक्ट हो चुका है। अब चलिए हम दिखलाते हैं किस तरह आप अपने फ़ोन का song को smart watch पर सुनेंगे। तो इसके लिए सिंपली आपको करना क्या है, कुछ इस तरीके से आप अपना यूट्यूब को ओपन कर लेंगे। यूट्यूब ओपन करेंगे, यहाँ पे हम कोई सा भी song लगाएंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे जो song लगाया है वो अभी मेरे फ़ोन पे बज रहा है, मेरे smart watch पर उसका साउंड नहीं आ रहा है। ऊपर के साइड देखेंगे तो यहाँ पे मेरा जो ब्लूटूथ है वो भी यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है। यहाँ पे मेरा ब्लूटूथ अभी फ़ोन के साथ कनेक्ट है। अब हम चलिए करते हैं इसको इस पे ट्रांसफ़र। अभी मेरा फ़ोन पे जो song बज रहा है अभी मेरे smart watch पर song बजने लगेगा। तो इसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले अपने smart watch को फ़ोन के साथ कनेक्ट है या नहीं इसको फाइनली चेक कर लेना है। उसके बाद ऊपर से कुछ इस तरीके से आपको स्लाइड डाउन करना है। यहाँ पर आपको एक फ़ोन का सेक्शन देखने को मिल रहा होगा, सिंपली हम इस पर क्लिक करेंगे और आपको आखिरी में एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा मीडिया ऑडियो। तो ये ऑप्शन यहाँ पे आपको ऑफ किया हुआ है, तो इसको सिंपली आपको करना क्या है, यहाँ से इसे ऑन कर देना है। यहाँ से इसे आप ऑन करेंगे, जैसे आप इसको यहाँ से ऑन करते हैं आपका जो फ़ोन में song बज रहा था वो आपके smart watch पर ट्रांसफ़र हो जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पर सुन पा रहे हैं मेरा जो song है मेरे smart watch पर ट्रांसफ़र हो चुका है। अब मेरा जो song है मेरे smart watch पर बज रहा है। और इसका साउंड क्वालिटी भी आप सुन पा रहे होंगे, काफ़ी दमदार इस पे आपको एक साउंड क्वालिटी मिल जाता है। यहाँ पर आपको एक काफ़ी प्यारा सा स्पीकर है जिस पे आपको काफ़ी क्लियर साउंड सुनने को मिलेगा। Fastrack reflex power smart watch में आपको काफ़ी दमदार एक स्पीकर देखने को मिलता है, जिससे अगर आप किसी से कॉल पर बात कर रहे हो या फिर अपने smart watch पर कोई सा भी song सुन रहे हो, आपका साउंड का क्लियरिटी काफ़ी दमदार आने वाला है। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप भी Fastrack का किसी भी smart watch पर अपना song play कर कर सुन सकते हैं। I hope आप सभी को समझ में आई होगी। दोस्तों अगर आपको आज के ये छोटा सा वीडियो पसंद आया है, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले किसी वीडियो पे।